हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों अभी मैं खड़ा हूँ जय सच्चिदानंद ई बाइक्स के शोरूम में और ये श्रृंगार सिनेमा लुधियाना में है, जिनकी लोकेशन और फुल एड्रेस मैं आपको शेयर कर दूंगा। और ये जॉय इलेक्ट्रिक के एक डीलर हैं जिनके इनके पास जॉय के सारे इलेक्ट्रिक स्कूटर्स अवेलेबल हैं दोस्तों। अब जॉय इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में सबसे पहले तो मैं अपने कुछ रिव्यूज रखना चाहता हूं कि पहले तो मैंने इस कंपनी को और इनके स्कूटर्स को थोड़ा इग्नोर किया था, क्योंकि मुझे इनकी क्वालिटी और कुछ नए, कुछ अलग लगा था, कुछ नहीं लगा था कि हाँ आपके साथ इसे शेयर करना चाहिए। मगर जब मैंने इस स्कूटर को प्रैक्टिकली चला कर देखा है और मैंने इसे खुद अपनी आंखों से देखा है तो फील किया कि हाँ ये स्कूटर आपके लायक हो सकता है, क्योंकि लिथियम आयन बैटरीज के साथ ये स्कूटर आ रहा है दोस्तों और रेंज भी आपको अच्छी खासी मिल रही है इसमें। तो ये स्कूटर आपकी लिस्ट में ज़रूर होना चाहिए अगर आप कोई भी इलेक्ट्रिक स्कूटर ढूंढ रहे हो दोस्तों। इधर उधर जाने की बजाय आप एक बार इस स्कूटर के बारे में भी जरूर देखना, क्योंकि बिल्ड क्वालिटी के मामले में कहूँ या वेट के मामले में कहूँ तो मुझे ये हर तरह से फुलफिल लगा आपकी रिक्वायरमेंट्स को फुल करने में दोस्तों। मैक्सिमम स्पीड की बात करूँ तो वो भी 65 किलोमीटर पर आवर की है। तो चलिए ये चीज़ें मैं आपको आगे स्कूटर के साथ दिखाता हूँ, तो बने रहिए वीडियो में दोस्तों। तो दोस्तों सामने है अपने जॉय कंपनी का Mihos इलेक्ट्रिक स्कूटर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ या लुक्स की बात करूँ तो ऑल ओवर मुझे ये स्कूटर काफ़ी पसंद आया है। कि ऐसा है कि ये स्कूटर मुझे इतना पसंद आया है कि मैं आपके साथ इसे शेयर ज़रूर कर सकता हूँ। इसके लिए मुझे सोचना नहीं पड़ेगा कि हाँ ये प्रोडक्ट अच्छा है या नहीं है दोस्तों। तो बाकी इसके मेन मेन फीचर्स की बात करूँ तो इसमें सबसे पहले आपको जो मोटर मिल जाती है 150 सॉरी माफ़ करना दोस्तों, 1500 वाट की आपको इसमें मोटर मिल जाती है और मैक्सिमम स्पीड इसकी 65 किलोमीटर पर आवर की इसकी स्पीड मिल जाती है। और इस मोटर के साथ आपको और इस स्पीड के साथ आप इसमें कम से कम I think 130 kilometre पर सिंगल चार्ज, 130 किलोमीटर सिंगल चार्ज पर आप इसे ड्राइव कर सकते हो दोस्तों। और सिटी राइड में मुझे नहीं लगता कि 65 की स्पीड जो है आपके लिए कम रहेगी दोस्तों। तो दोस्तों एक अहम चीज़ जो इसका वेट 110 kg का ये इसका स्कूटर का वेट है, जो कि मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक स्कूटर्स में हमें मोस्टली जो वेट रहता था ना वो मिसिंग लगता था, मगर इस स्कूटर के साथ आपको ऐसा बिल्कुल नहीं मिलेगा। इसमें आपको वेट भी अच्छा खासा मिल रहा है और रेंज भी अच्छी खासी मिल रही है। तो चलिए दोस्तों अब थोड़ा आपको इसकी डिटेल्ड रिव्यू दे दूँ मैं आपको। सबसे पहले तो इसके इंडिकेटर्स ऑन कर दूँ ताकि आपको ये लुक्स में नजर आए कैसे हैं। ओके, तो ये देखो दोस्तों कुछ ऐसे लुक्स इसके हेडलाइट ऑन करने पर इंडिकेटर के साथ आ रहे हैं। मुझे ये लाइट बंद करनी पड़ेगी, अदरवाइज आपको नज़र नहीं आएगा सही से। तो दोस्तों सामने देखो, सबसे पहले तो इसके जो ये आप रियर व्यू मिरर्स देख रहे हो ना, मुझे ये काफ़ी इंप्रेसिव लगे थोड़ा। ये देखो आप, ये जो है क्रोम के साथ पूरे फुलफिल आ रहे हैं, दोनों साइड आ रहे हैं और ये इसे काफ़ी स्टडी लुक्स दे रहे हैं दोस्तों। बाकी बात करते हैं इसकी बॉडी की, तो कुछ है इस तरह की इसकी बॉडी शेप दी हुई है जो कि काफ़ी इंप्रेसिव है। इंप्रेसिव क्यों है? क्योंकि आप देखो कितना वाइड ये जो फ्रेम है ये दिया गया है। देखो ये देखो, मतलब काफ़ी मैं कहूँगा कि कंपनी ने कहीं से कंजूसी नहीं दिखाई है इस स्कूटर को बनाने में। बाकी हेडलाइट की बात करूँ तो हेडलाइट आपको इसके में डबल बैरल हेडलाइट मिल जाती है और LED head setup है हेडलाइट में दोस्तों। इसके ठीक नीचे ही आप देख रहे हो ये mihos का ये I think लोगो है, कुछ ऐसा लोगो है जो कि आपको हाँ प्लास्टिक बॉडी के साथ ही 3D लोगो के साथ मिल जाता है। और नीचे इसमें mihos की ब्रांडिंग है और इंडिकेटर का देख रहे हो आप, इंडिकेटर्स भी आपको इसमें LED setup के साथ ही आते हैं दोस्तों, जो कि चलते हुए भी काफ़ी प्यारे लग रहे हैं। एक चीज़ है कि स्कूटर की थोड़े लुक्स है ना जो थोड़े अलग हैं, थोड़े क्या काफ़ी अलग हैं ऑल अदर स्कूटर्स के मुकाबले में। बाकी ये चीज़ ये है सामने बम्पर है और ये कोई डेंट नहीं है, ये एक्चुअल में पहले आप गलती खा जाओगे कि ये डेंट है, एक्चुअल में ये डिज़ाइन है और ये इसका शेप है इसकी। बाकी बात करें इसके प्लास्टिक बॉडी के साथ आता है और इसकी प्लास्टिक बॉडी की बात करूँ तो कंपनी क्लेम करती है कि शॉक प्रूफ बॉडी है ये, मतलब इसके हल्का फुल्का अगर इसमें लग भी जाती है या ठुक जाती है, अगर सिंपल भाषा में कहूँ तो इस पर इम्पैक्ट बहुत कम आएगा क्योंकि ये बॉडी काफ़ी हद तक फ्लेक्सिबल है। आप देख रहे हो, ये देखो, ओके। तो इस साइड आप देखते हो सस्पेंशन की बात करूँ तो हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिल जाते हैं, डुअल सस्पेंशन मिल जाते हैं और कुछ ऐसे इस तरफ से रिफ्लेक्टर लगे हुए हैं और अलॉय व्हील्स देख रहे हो, कुछ ऐसे इसमें अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं देखो आप इस तरफ से। और ये जेट ब्लैक मिलते हैं आपको। और सबसे प्यारी चीज़ इस तरफ डिस्क ब्रेक मिल जाती है आपको इसमें, ये डिस्क ब्रेक की वायरिंग है और ये इस तरफ भी आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। टायर सेटअप की बात करूँ तो इसमें आपको 90/90 R12 का टायर सेटअप मिल जाता है भाई, मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी R12 का tyre setup. Already company cost cutting कर रही है बहुत सारी, जो आपको 10 इंच का दे रही थी, मगर इस कंपनी के साथ ऐसा नहीं है, ये आपको 12 इंच का टायर सेटअप दे रही है दोस्तों। बाकी साइड से एक बार आपको साइड लुक दिखा दूं इसके, तो साइड से आप देखते हो तो कुछ ऐसे इसके लुक्स आ जाते हैं दोस्तों, ये देखो। बाकी इसका जो कलर है ना, कलर भी बहुत प्यारा है, काफ़ी सिंपल सा कलर है और काफ़ी प्यारा कलर है ये। सबसे पहले इस तरफ देखते हो तो यहाँ पर आपको joy ebike की ब्रांडिंग मिल जाती है जो कि 3D लोगों के साथ आती है और कुछ ऐसे इसके कलर्स मिल जाते हैं और ओवर प्लास्टिक बॉडी है। और सबसे प्यारी चीज़ ये देखो, सही में यार, मतलब कंपनी जो है ना देख रही है कि हाँ हमें ये चीज़ की क्वालिटी ज़रूर देनी चाहिए कस्टमर को, और वो दे भी रही है। अगर क्वालिटी देगी ना तो तभी मार्केट में भी उन अपनी जल्दी ही जगह बना लेंगे दोस्तों। और ये लेडीज़ के लिए फुटरेस्ट और इस तरफ ये साइड स्टैंड और ये डबल स्टैंड। डबल स्टैंड कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है दोस्तों इसमें, ये ऑलरेडी इसमें इंक्लूड मिल रहा है आपको। और यहाँ पर इसकी मैटिंग है और यहाँ इसका कुछ ग्राउंड क्लियरेंस देख रहे हो, ग्राउंड क्लियरेंस भी इसमें आपको अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है दोस्तों।
अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूं तो I think 175 mm का आपको इसमें ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो कि मोर देन इनफ है, मोर इनफ है हमारे लिए सिटी राइड के लिए दोस्तों। बाकी बात करते हैं रियर में, तो रियर में आप देखते हो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा कवर मिल जाता है, जेट ब्लैक में मिल जाता है, मैट ब्लैक के साथ, ताकि स्क्रैचेस वगैरह का कोई इफेक्ट नहीं आता है। और ये होना भी ऐसा ही चाहिए मुझे लगता है, कोई इशू नहीं है। बाकी ऐसे यहाँ पर इसकी कुछ मोटर का सेटअप मिल जाता है, जो कि हब मोटर है और 1500 वाट की मोटर है, जो कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। और ये 65 की हमें मैक्सिमम स्पीड देती है। और सस्पेंशन देख रहे हो आप, सस्पेंशन इस तरफ भी रियर में भी आपको डुअल सस्पेंशन मिल जाते हैं, स्प्रिंग वाले सस्पेंशन मिल जाते हैं दोस्तों। और रियर से देखूँ तो रियर में कुछ लुक्स इसके कुछ ऐसे लुक्स आपको मिल जाते हैं इसके। और रियर लुक्स भी इसके ना मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगे, क्योंकि इसके साथ जो ये रेड के साथ जो ब्लैक की जो कॉम्बिनेशन दिया गया है ना, इसे काफ़ी स्टडी बनाता है दोस्तों। और एक चीज़ मैं आपको और दिखा दूँ, इसमें जो ग्रैब हैंडल है ना, आप देख रहे हो ये ट्यूबुलर ग्रैब हैंडल है और काफ़ी बल्कि ग्रैब हैंडल है दोस्तों ये। मतलब अगर आप इसे उठा के रखना भी चाहते हो ना स्कूटर को, तो बड़े आराम से इसके साथ रख सकते हो, और टूटने वूटने का झंझट इसका बिल्कुल नहीं है। बाकी बात करते हैं, यहाँ पर आप ये देख रहे हो ना, की की प्लेसिंग है बूट स्पेस ओपन करने के लिए, ये भी नई जगह पे है। हर चीज़ इसमें मुझे ना कुछ नया फील आ रहा है स्कूटर के साथ, मतलब ठीक लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। बाकी रियर में आप लाइट्स देख रहे हो तो ये यहाँ आपको LED setup rear indicators में भी, और यहाँ पर आपको ये सस्पेंशन सॉरी लाइसेंस प्लेट की माउंटिंग्स मिल जाती है और नीचे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है। बम्पर जो आपको इतना लेंथी बम्पर मिल जाता है, मतलब काफ़ी लेंथी बम्पर है, जिसकी वजह से स्कूटर जो है जब चलता है ना तो काफ़ी नीचा लगता है और लुक्स इसके काफ़ी प्यारे आते हैं दोस्तों। बाकी बात करते हैं इसके अलग साइड से, अदर साइड में देख रहे हो तो अदर साइड भी आपको ऑलमोस्ट सेम मिलता है दोस्तों, यहाँ पर कुछ स्पेशल नहीं मिलता। हाँ, इस तरफ एक बार आपको दिखा दूँ रियर में, तो रियर में आप देख रहे हो इसका टायर सेटअप ना, तो टायर सेटअप आप देख रहे हो कुछ ऐसा मिल जाता है, इसमें मोटर मिल जाती है और जिसमें इसकी जो ब्रेकिंग है आपको इसमें रियर में भी डिस्क ब्रेकिंग्स मिल रही है दोस्तों। एक बार आपको इसका बूट स्पेस दिखा दूँ। बूट स्पेस ओपन करने के लिए आपको यहाँ पर की लगा के घुमाना पड़ेगा। ओके, तो दोस्तों बूट स्पेस इसका ओपन हो चुका है और बूट स्पेस को आपको मैं प्रैक्टिकली दिखाने के लिए आपको बता दूं, इसमें कुछ सामान पड़ा है ताकि आपको इससे जज हो सके कि कैसा बूट स्पेस है। सबसे पहले तो आप देख रहे हो इसमें आपको ये लाइट भी मिल जाती है जो कि ऑलरेडी वर्किंग है अगर आप स्कूटर को रिमोट से ऑन कर देते हो तो। बाकी बात करते हैं इसमें मोबाइल चार्जिंग सॉकेट की, तो यहाँ पर आपको मोबाइल चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है और ये इसका चार्जर मिल जाता है, जो कुछ ऐसा आपको चार्जर मिल जाता है दोस्तों। इसको निकाल दें तो इसे निकालने के बाद, चार्जर को निकालने के बाद इसमें जो स्पेस मिल रहा है ना आपको, मतलब देखो आप काफ़ी डीप स्पेस मिल रहा है, मतलब आप एक अपना बड़ा हेलमेट बड़े आराम से इसमें रख सकते हो, प्लस साथ में छोटी छोटी एसेसरीज भी इसमें आराम से रख सकते हो दोस्तों। और ये इसके साथ जो किट है और ये इसकी कैटलॉग या बुक कह लो, और ये फर्स्ट एड किट है दोस्तों। चलिए, ये है इसका बूट स्पेस कुछ ऐसा, और यह इसका लॉक सिस्टम है।
तो दोस्तों बूट स्पेस को अब बंद करते हैं। अब आपको इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिखा देता हूँ। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के लिए सबसे पहले आपको की को इस तरह से लगाना पड़ेगा। सबसे प्यारी चीज़ ना यहाँ पे एक और चीज़ है, ये देखो, ये चीज़ है ना जो लॉक इसका, ये आपको पूरा इलेक्ट्रिक पेट्रोल स्कूटर्स वाला ही मिल रहा है। यहाँ पर देखो पूरा इतने ज़्यादा जो सिस्टम से मिलते हैं ना वो सारे इसी में मिल रहे हैं। और इस तरफ आपको इसका मिल जाता है चार्जिंग सॉकेट, कुछ ऐसा आपको इसमें चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है ये। और फ्यूचर में कंपनी का कहना है कि हम इसे अपडेट भी करेंगे, हाइपर चार्जिंग या फिर फास्ट चार्जिंग के साथ इसे कैपेबल ज़रूर करेंगे इन the future. अभी तक ऐसा है, इसके साथ ऐसा कुछ नहीं है। बाकी बात करें स्पेस की, यहाँ पर भी आपको एक स्पेस मिल जाता है अलग से, जो कि काफ़ी प्रैक्टिकल है। अगर आप इसमें अपना छोटा मोटा लगेज डाल लो या फिर कभी इसमें अपना मोबाइल वगैरह रख लो टेम्परेली। तो अभी इसको ऑन कर देते हैं। ऑन करने के बाद आप सबसे पहले तो आप इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखो, कुछ ऐसा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसके साथ मिल जाता है दोस्तों, जिसमें आपको इसमें ट्रिप की डिटेल मिल जाती है, ऑडोमीटर मिल जाता है, रेंज मिल जाती है, रेंज भी बता रहा है ये। और ये आपको चार्जिंग परसेंटेज बता रहा है, 88% अभी ये स्कूटर जो है चार्ज है दोस्तों। बाकी इंडिकेटर्स की आपको इंडिकेशंस आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। बाकी I think ये 4.5 इंच की ये TFT screen है जो आपको इसके साथ कंपनी की तरफ से मिल रही है। और स्विचेस देख रहे हो, इस तरफ आपको ये हेडलाइट के स्विचेस मिल रहे हैं और हेडलाइट का थ्रो काफ़ी अच्छा है इसका, इंडिकेटर का स्विच और ये हॉर्न भी इसका लाइट वेट है, बहुत ज़्यादा लाइट वेट नहीं, मतलब इतना ईवी में होना चाहिए, मुझे ये ठीक लगा, बहुत ज़्यादा लाउड भी नहीं होना चाहिए। और ये स्विच जो आप देख रहे हो ना, मोस्ट प्रैक्टिकल स्विच है ये, जब तक आप इसे चलाओगे नहीं ना, दबाओगे नहीं, तो ये चलने के लिए तैयार नहीं होगा दोस्तों। इसके बाद आप देख रहे हो ये स्विच जो नीचे, इसमें आपको मोड्स मिल जाते हैं, ये अलग अलग मोड्स मिल जाते हैं, ये वाला यहाँ पर, और ये 1 सेकंड मोड और ये थर्ड मोड। यहाँ पर आप देख रहे हो ये मोड्स जो है इसके चेंज हो रहा है। थर्ड में ये हाइपर मोड और सेकंड में ये स्पोर्ट्स मोड और फर्स्ट में ये इको मोड शो कर रहा है दोस्तों। बाकी ये इसके तीनों मोड्स हैं। बाकी मुझे लगता है कि सब कुछ इसमें कवर हो चुका है। सबसे एक चीज़ जो है इसमें वो आपको मैं बता दूं, इसका जो ये लेग रूम है ना, लेग रूम आपको बहुत सफिशिएंट मिल जाता है, क्योंकि मैं अभी इसमें बैठा हुआ था तो मुझे नहीं बिल्कुल भी फील हुआ कि ये लेग रूम मेरे लिए सफिशिएंट नहीं है, मतलब बहुत अच्छा इसमें लेग रूम मिल जाता है। ये देखो कुछ ऐसा आपको इसमें लेग रूम मिल जाता है। हाँ, इसमें अगर आप बैग रखना चाहो तो सेंटर में आपको इसमें बैग रखना पड़ेगा, पैरों के आगे आप इसमें कुछ नहीं रखोगे, रख नहीं सकते क्योंकि स्पेस नहीं है आपको इसमें। बाकी यहाँ पर इसके बाद आप देखो मेरे पैर जो है यहाँ तक आ रहे हैं और यहाँ पर आप अपना जो है लगेज जो है इसमें रख सकते हो। तो दोस्तों ये था जॉय इलेक्ट्रिक स्कूटर का mihos इलेक्ट्रिक स्कूटर, जो कि मुझे तो काफ़ी प्रैक्टिकल लगा और थोड़ा अलग भी लगा बहुत सारे स्कूटर्स के, क्योंकि अलग क्यों, क्योंकि इसमें बहुत सारे डिज़ाइंस हैं जो कि डिज़ाइन हैं, सेगमेंट्स हैं जो कि कंपनी ने नया करने की सोची है। जैसे कि इंडिकेटर्स के अगल बगल आप देख रहे हो ना, ब्लैक क्लैडिंग दी हुई है, क्लैडिंग टाइप मटेरियल दिया हुआ है, काफ़ी अच्छी चीज़ है ये। तो दोस्तों अब लास्ट में जो है इसकी सबसे अहम चीज़ वो है इसकी प्राइसिंग। तो प्राइसिंग के बारे में आपको बता दूं, प्राइसिंग इसकी काफ़ी इंटरेस्टिंग आपको मिल रही है। सबसे पहले तो आप एक बार पूरा सुन लेना, फिर आपको डिसाइड करना है कि स्कूटर लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्योंकि 1,36,000 जो है इसकी एक्स शोरूम प्राइस है, जिसमें आरसी और इंश्योरेंस अलग से मिल रही है आपको। बाकी बात करते हैं कंपनी की तरफ से आपको एक 8,000 रुपये का इसमें एक डिस्काउंट बोनस दिया जा रहा है, जो कि बिलिंग के वक्त ही आपको इसमें छूट दे दी जाएगी, और प्लस इंश्योरेंस भी आपको इसमें फ्री मिल रहा है। अगर मैं मोटा मोटा कहूँ तो ये 1,50,000 के करीब ऑन रोड पड़ता है, मगर ये सब छूट ऐड करने के बाद ये स्कूटर आपको मात्र और मात्र 1,35,000 36,000 में ही सेम, मतलब एक्स शोरूम के आसपास ही आपको ये ऑन रोड पड़ जाता है दोस्तों। मतलब एक्स शोरूम प्राइस ही इस स्कूटर का आपको ऑन रोड प्राइस है दोस्तों। मतलब काफ़ी अच्छी डील भी मिल रही है और काफ़ी अच्छा स्कूटर भी मिल रहा है। अगर आप लेना चाहते हैं ना इलेक्ट्रिक स्कूटर इस त्योहारों के सीज़न में, तो एक बार विजिट करके आप इसके ऊपर जरूर जा सकते हैं दोस्तों। बाकी लिंक और सॉरी डिस्क्रिप्शन में आपको मैं यहाँ का एड्रेस जो है पूरा डिटेल में शेयर कर दूंगा। बाकी एक बार आपको कार्ड दिखा दूं तो आप इसमें ये कार्ड देख सकते हो, कुछ ऐसा इनका कार्ड है और ये इनकी डिटेल्स है, ताकि आप डिस्क्रिप्शन में भी आपको जाना ना पड़े, यहीं से आप नंबर लेके इनसे बात कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों ये था जॉय कंपनी का mihos electric scooter, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया। बाकी आप पर डिपेंड है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो, स्कूटर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए दोस्तों। मिलते हैं अगले किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना। भारत माता की जय।